हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका दोस्त आसिफ लखनऊ से आपके साथ है। बहुत बहुत आभार मेरे YouTube channel Asif's English and personality development को सपोर्ट करने के लिए। बहुत कम समय में थर्टीन थाउज़ेंड सब्सक्राइबर्स और 500 से ज़्यादा videos. Thank you thank you. आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक बहुत बड़ी समस्या की जो इंग्लिश बोलते समय बहुत से मेरे भाइयों और बहुत से मेरी बहनों को जिसका सामना करना पड़ता है, और वो समस्या है हेजिटेशन की समस्या, झिझक की समस्या। मैंने ये पाया है कि बहुत से लोगों को काफी ग्रामर का ज्ञान है, बहुत से लोगों को काफी वर्ड पावर भी आती है, लेकिन जब इंग्लिश बोलने का मौका आता है तो जैसे लगता है कि जबान में ताले लग गए, एक भी वाक्य निकल नहीं पाता है। आप इस वीडियो को पाँच मिनट अंत तक पूरा देखिए, आपको जरूर एक ऐसी टेक्निक बताऊँगा। तीन मैं टेक्निक्स बताने जा रहा हूँ, मैं तीन उपाय बताने जा रहा हूँ और तीन सॉल्यूशन बताने जा रहा हूँ उस समस्या का। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जरूर कीजिए, आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मटेरियल मिलेगा। Asif's, A S I F apostrophe S, Asif's English and personality development. तो आप मुझसे एग्री करेंगे इस बात के लिए कि बहुत से लोगों को झिझक की, हेजिटेशन की प्रॉब्लम है और फियर ऑफ फेलियर है। अगर मैंने इंग्लिश बोली कहीं कोई हंसने ना लगे, कहीं मेरा अपमान ना हो जाए, शर्मिंदगी ना उठानी पड़े, एम्ब्रेसमेंट ना हो जाए। एक बात और बताना चाहूँगा, जो बात मैं हिंदी में कह रहा हूँ अभी इसके तुरंत बाद इंग्लिश में भी इसको शूट करूँगा और इसी बात को इंग्लिश में समझाऊँगा, ठीक है। तो झिझक की प्रॉब्लम की बात कर रहा हूँ, ये एक आम समस्या है और बड़े पैमाने पर लोगों में ये समस्या पाई जाती है। तीन सॉल्यूशन बता रहा हूँ, बहुत गौर से सुनिए, ध्यान से सुनिए, और अगर आपको ये लगे कि हाँ सर ठीक बात बता रहे हैं तो मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। छोटे वीडियो बनाता हूं, अभी पांच मिनट बाद खत्म हो जाएगी। सबसे पहला काम जो आप करना चालू कीजिए भाइयों और बहनों, आप रीडिंग करना चालू कीजिए, लाउड और क्लियर। मैं यहाँ पे ये एज्यूम कर रहा हूँ, ये मान के चल रहा हूँ कि आपको इंग्लिश की रीडिंग आती है। अगर रीडिंग किसी भाई बहन को नहीं आती है तो आप ट्रेनिंग ले लीजिए प्रोनाउंसिएशन की किसी से जो थोड़ी भी इंग्लिश जानता हो। कोई भी किताब उठाइए, एक एकांत में बैठिए और लाउड और क्लियर रीड करना चालू कीजिए। जैसे he was going to market, he saw a boy on the way, the boy was wearing glasses. शर्मिंदगी मत कीजिएगा, एकांत कमरे में बैठिएगा लाउड और क्लियर बोल बोल करके रोज एक पेज रीड करना चालू कीजिए। बिल्कुल आजमाई हुई तकनीक है, सैकड़ों हजारों लोगों ने इस टेक्निक का यूज करके झिझक को खत्म किया है। ये पहली टेक्निक बता रहा हूं। रीडिंग इज मस्ट. जब तक आपकी जीभ से इंग्लिश बोली नहीं जाएगी तब तक आपकी स्पोकन इंग्लिश कभी भी इंप्रूव नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। बस एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपको प्रोनाउंसिएशन में यानी उच्चारण में ज्यादा प्रॉब्लम है तो पहले किसी के साथ बैठ करके प्रैक्टिस करके फिर ये काम कीजिएगा। शुरू में आसान किताबें उठाइए, छोटे भाई बहनों किताबें उठाइए, ठीक है। रीडिंग करना चालू कीजिए, रोज एक दो तीन जो भी आपके पास समय है, लेकिन बोल बोल के लाउड और क्लियर। आप कभी भी देखिएगा जो न्यूज रीडर्स होते हैं, जब वो न्यूज रीड करते हैं उनके गाल हिलते हैं, यहां पे नसें जो वेन्स होती हैं उसमें स्ट्रेन दिखता है, इसलिए क्योंकि वो ऊर्जा के साथ बोलते हैं। यदि कोई भी व्यक्ति ऊर्जा के साथ बोलेगा तभी सुनने वाले को मजा आएगा। तो रीडिंग करना चालू कीजिए। दूसरा उपाय आपको बता रहा हूं, बहुत सरल। अकेले में इंग्लिश बोलने का रिहर्सल कीजिए। आप विजुअलाइज कीजिए, ऐसी कल्पना कीजिए कि आपके सामने आपका मित्र बैठा है और उसको भूतकाल की कोई बात बताइए। आप प्रेजेंट की भी बता सकते हैं, आप फ्यूचर की बता सकते हैं, लेकिन भूतकाल की बात प्रैक्टिस करने के लिए बहुत अच्छी बात होती है। मैं आपको डिमॉन्स्ट्रेट करके जरा सा बताता हूं। मान लीजिए मैं एज्यूम कर रहा हूं कि मेरी पत्नी मेरे सामने बैठी हुई है और मैं उनसे बात कर रहा हूं, मैं उनको कुछ बता रहा हूं। Actually, you know dear, when I went to office yesterday, I found that some of the employees are gossiping. I found that some of the employees were gossiping. अब आपको, आपको नहीं समझ में आएगा, लेकिन मैंने, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर प्रिंसिपल क्लास पास्ट में हो तो सबऑर्डिनेट क्लास को भी पास्ट में लगाइएगा। ये एक रूल मैंने आपके सामने डिमॉन्स्ट्रेट किया। इसी तरह से आपकी जो भी क्षमता है इंग्लिश बोलने की, आप कुछ बातें आप इंग्लिश में ऐसा ये मान के चलिएगा कि सामने कोई व्यक्ति बैठा हुआ है और आप उससे इंटरेक्ट कर रहे हैं। आप उसको फ्यूचर की बात बताइए। आप कहिए, Ramesh, you know I will go to see cinema tomorrow, I will have a soft drink in the interval, I will use my car to go there. जितना मसल में ताकत हो उतना ही बोझ उठाएं, लेकिन याद रखिएगा कि धीरे धीरे ही चीजें आएंगी। एक दिन में आप बिल्कुल, अ, अ, वो नहीं बनने वाले हैं राजा। आपको समय देना होगा अपने आप को। हम लोग समय नहीं देते हैं। तो पहली टेक्निक रीडिंग करना चालू कीजिए, कोई बुक लेकर के लाउड और क्लियर। दूसरी टेक्निक, अकेले बैठ के रिहर्सल, छोटे छोटे वाक्य बोलिए, come here, sit down, why don't you listen to me, Are you crazy? अकेले में प्रैक्टिस कीजिए, मिरर प्रैक्टिस कीजिए। आप मिरर रख लीजिए, मान लीजिए एक रमेश है, एक सुरेश है। हेलो रमेश कहिए, फिर कहिए yes how are you doing Ramesh, फिर खुद जवाब दीजिए I am doing good, I am doing good. आपको प्रैक्टिस करनी होगी, आपको रिहर्सल करना होगा, इसकी पावर आपको बाद में समझ आएगी। दूसरी, तीसरी चीज अब मैं बता रहा हूं, दो चीजें बताई, समझ में आया? पहली चीज रीडिंग कीजिए इंग्लिश बुक की, दूसरी चीज रिहर्सल कीजिए अकेले में बैठ के, और तीसरी चीज बहुत आसान, जो आपका करीबी हो, आपका छोटा भाई, आपका कोई दोस्त जो आपको इनकरेज करे, उसके साथ इंग्लिश बोलने का अभ्यास चालू कीजिए। आप ये अभ्यास वर्चुअल भी कर सकते हैं, फोन पर भी कर सकते हैं, और अगर कोई फिजिकली आपके साथ हो तो और भी अच्छा है। ठीक है, आप भले ही दूसरे व्यक्ति को इंग्लिश नहीं भी आती है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कहिएगा कि मैं थोड़ा बोलूंगा, जैसे अपनी मम्मी से कहिए कि मम्मी आ, मैं जब भी चाय मांगूंगा आपसे कहूंगा mummy can you please get me a cup of tea. अपने छोटे भाई से कहिए कि मैं तुमसे ऐसे पूछा करूंगा, how is your study going on, did you attend your coaching yesterday. देखो भाइयों और मेरी बहनों, जब तक आप बोलेंगे नहीं तब तक बोलना कभी नहीं आ सकता। झिझक को खत्म ही करना होगा। ये सबसे बड़ा राक्षस है, सबसे बड़ी बाधा है, सबसे बड़ा अवरोध है। तो एक बार फिर से समाप्त कर देता हूं। हाँ, एक चीज और बताना चाहूंगा, यदि आप में से कोई भी भाई या बहन मुझसे स्पोकन इंग्लिश की ट्रेनिंग लेना चाहे तो मैं दो तरह से सिखाता हूं। एक थर्टी थर्टी मिनट्स के पर्सनलाइज्ड क्लासेस देता हूं, और दूसरा मैं गूगल मीट पर सुबह seven thirty to eight thirty batch चलाता हूं, जो कि ग्रुप क्लासेस हैं। आपको बाकी डिटेल मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए, nine double three five zero double seven four five eight. I am repeating, nine double three five zero double seven four five eight. आप व्हाट्सएप कीजिएगा, उसमें लिख दीजिएगा कि मैं इंग्लिश सीखना चाहता हूं आपसे। मैं बाकी डिटेल बहुत रीजनेबल अफोर्डेबल है, घबराइएगा नहीं बिल्कुल भी। ओके, तो समाप्त कर लेते हैं चीजों को। तीन चीजें मैंने आपको एडवाइस की, निश्चित झिझक खत्म हो जाएगी, धुआं बन के उड़ जाएगी, ब्लास्ट हो जाएगी झिझक, आप एक कॉन्फिडेंट इंसान बन जाएंगे। पहली चीज, कोई भी इंग्लिश की मैगजीन लीजिए, बुक लीजिए, रीड कीजिए लाउड और क्लियर, बोल बोल के अकेले बैठ के। दूसरी चीज, मिरर से बात कीजिए, मिरर में एज्यूम विजुअलाइज कीजिए कि कोई आपके सामने है, उसको इंग्लिश में अपनी बात बताइए, उससे इंग्लिश में सवाल पूछिए, उसको इंग्लिश में डील कीजिए, इंटरेक्ट कीजिए। और तीसरी बात, जब थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ जाए, अपने परिवार में, अपने मित्रों में, जो भी आपका हितैषी हो, जो आपकी हंसी ना उड़ाए, जो आपको इनकरेज करे, उसके साथ थोड़ी इंग्लिश बोलने की प्रैक्टिस कीजिए। ये तीन काम कीजिए, मेरा वादा है आपकी झिझक खत्म हो जाएगी, आपके सपने पूरे होंगे, आप कामयाब होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिएगा। प्लीज़ अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, मैं एक बार और उसका नाम बताना चाहूँगा, Asif's A S I F apostrophe S, Asif's English and personality development. Playlist में जाइए, 500 वीडियोस मिलेंगे, जो चीज आपकी आवश्यकता है वो लीजिए। Thank you so much, God bless you, thank you, thank you, thank you.